नमस्कार, हेलो एवरीवन। तो आइए आज हम शुरू करते हैं कक्षा-7 का गणित का अध्याय नंबर 12 बीजीय व्यंजक। तो प्यारे बच्चों, आपको बता दें, अब जो नई आपकी किताब आ गई है उसमें ये जो कार्यपुस्तक आएगी उसमें ये लेसन नंबर, यह लेसन नंबर 10 हो गया है। तो आइए शुरू करते हैं। हमने पहला पार्ट जो था क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 7 तक कर लिए हैं। अब 7 के कुछ सम जो और रह गए हैं हम वहाँ से शुरू करते हैं। तो हमने पिछली वीडियो में इस 7 नंबर सम के जो सम है, ये वाला सम है, यहाँ तक हमने कर लिया था। 7 नंबर का ये वाला सम कर लिया था। अब इसके आगे इसी के जो सेकंड पार्ट है उसको हम करते हैं, यानी हमने 7 नंबर के इस सम से शुरू करना है। तो हमें यहाँ पर लिखा हुआ है अब तुम भी करो। तो यहाँ पर लिखा हुआ पहले सम में तीन पी क्यू प्लस पाँच Q P plus seven Q R एवं चार पी क्यू प्लस आठ क्यू आर को जोड़ो। तो यहाँ पर हमें दिखाया गया है कि किस तरह इन्होंने जोड़ा है। तीन पी क्यू प्लस पाँच क्यू, ये हमने संख्या लिख ली है सारी जो दी हुई थी। इसमें जो समान पद थे जैसे पी क्यू तीन पी क्यू है, उसके बाद पाँच क्यू पी है और ये चार पी क्यू है, तो इनको समान पद को इकट्ठा कर लिया। और जो सात क्यू आर और आठ क्यू आर हैं जो इनके पीछे दोनों के क्यू आर लगा हुआ है, इनको अलग से लिख लिया। तो जो 5 के साथ पी क्यू पी लगा है ये भी प्यारे बच्चों मतलब कि पी क्यू ही है, तो इसीलिए इसको इकट्ठा कर लिया। अब इन तीनों को जोड़ा तो 5 3 8 4 12 हो गया और इस तरफ 8 7 15 क्यू आर आ गया। तो इस तरह ये पहला सम आपने पूरा करना है। अब इसके बाद जो सेकंड सम है पहले के बाद, तो सेकंड सम में क्या लिखा हुआ है, दो M N minus M N एवं सात एम एन को जोड़ो। तो हमने इनको लिख लिया, दो एम एन माइनस एक एम एन प्लस सात एन एम एन एम कर दिया। तो एन एम और एम एन में कोई फर्क नहीं है, दोनों सेम हैं, सेम पद हैं। तो अब 2 प्लस के हैं और 7 प्लस के हैं, तो इनको जोड़ा तो ये नौ एम एन बन गया और एक एम एन माइनस कर देंगे अब हम, तो आठ एम एन इसका उत्तर आ जाएगा। 3 नंबर सम है। इसके बाद 3 नंबर में हमें लिखा है एक्स वाई माइनस चार एक्स, चार वाई माइनस एक्स वाई एवं चार एक्स माइनस चार वाई को जोड़ो। तो पहले हमने पहली संख्या एक्स वाई माइनस चार एक्स लिखा, इसके नीचे हम जो सेकंड नंबर पर संख्या है ये वाली चार वाई माइनस चार एक्स वाई इसको लिखेंगे। तो एक्स वाई वाला पद है जो एक्स वाई के सामने लिखना है, माइनस एक्स वाई और चार वाई है जो इसके बराबर कोई भी नहीं है तो इसको अलग से लिख दिया। अब नेक्स्ट है चार एक्स, तो चार एक्स को चार एक्स वाले पद के सामने लिख दिया और चार वाई माइनस चार वाई तो इसको वाई वाले पद के सामने यहाँ लिख दिया चार वाई। तो अब पहले हम इन दोनों को देखेंगे तो आपने इनके आगे एक एक लगा लेना है, तो एक प्लस का है और एक माइनस का है तो ये जीरो हो गया, यानी इस तरह आप इनको काट भी सकते हैं। इसी तरह सेकंड स्टेप में चार एक्स माइनस का है और चार एक्स ये प्लस का है, तो चार में से चार जाएंगे तो जीरो आ जाएगा। तो आपने यहाँ पर इन दोनों को जीरो लगा देना है करके, या इनको भी आप काट दीजिए। यानी जो संख्याएं समान हो, समान पद हो और अपोजिट साइन हो तो इनको आप काट सकते हैं। चार वाई से प्लस के चार वाई से माइनस का चार वाई काट दिया तो सारा ये जो है इनका जोड़ जीरो आ जाएगा। तो इस तरह जो अगला सम है, इसके बाद जो आपके चार नंबर और पाँच नंबर सम है, इसमें हमें दिया हुआ है चौबीस पी माइनस तीन क्यू माइनस सात पी क्यू प्लस पाँच, तो इसमें एवं तीन तेरह माइनस सात पी प्लस पाँच क्यू प्लस दो क्यू पी को जोड़ो। तो पहले हमने पहली संख्या लिख ली, अब इसके नीचे समान पद लिखेंगे, जो तेरह है वो पाँच के नीचे आएगा, सात पी माइनस जो है वो पी वाली जो पहली संख्या है चौबीस इसके नीचे आ गया, तेरह क्यू जो इसके सामने जो पाँच क्यू है उसको लिखेंगे समान पद, और सात पी क्यू है जो माइनस का इसके सामने दो क्यू पी को लिख देंगे। इसके बाद हम इनका जोड़ लगाएंगे, जो जुड़ते हैं उनको जोड़ेंगे। जैसे चौबीस प्लस के हैं और सात माइनस के तो ये माइनस होगा, चौबीस में से सात गए, चौदह में से सात गए सात, और ये चार चौदह पी है जो प्लस का आ जाएगा क्योंकि चौबीस बड़े हैं। अब तेरह में से पाँच घटेंगे, अलग अलग साइन है तो तेरह में से पाँच गए आठ, क्यू माइनस का आएगा क्योंकि तेरह जो है माइनस के बड़े हैं। अब सात क्यू में से दो, सात पी क्यू में से दो क्यू पी क्यू को निकालेंगे तो ये माइनस का पाँच पी क्यू आ जाएगा। अब तेरह और पाँच प्लस के हैं, दोनों जुड़ जाएंगे तो ये अठारह हो जाएगा। तो इस तरह आपने इस सम को करना है। इसके बाद जो पाँच नंबर सम है इसमें लिखा है सात ए माइनस बी प्लस तीन, ए माइनस बी को जोड़ो। तो इसमें ए माइनस बी को जोड़ना है तो ए सात ए के सामने हमने ए लिख लिया और माइनस बी के सामने माइनस बी समान पद के सामने समान पद लिख दिया। अब सात और ए के जुड़कर आठ ए हो गया और बी जो है दो बार है तो ये दो बी हो गया माइनस का और प्लस तीन। तो इस तरह से आपने ये जो है दोनों सम करने हैं। इसके बाद इसका जो लास्ट सम है छः नंबर सम, आइए अब हम छः नंबर को देखते हैं।
हमें यहाँ पर दिया हुआ है दो ए बी प्लस सात ए माइनस ग्यारह, तो हमने इस रकम को, संख्या को पहले लिख लिया। में चौदह ए प्लस पाँच बी ए माइनस आठ ए बी प्लस ग्यारह को जोड़ो। तो प्यारे बच्चों पाँच ए बी जो है मैंने यहाँ पर लिख लिया इसके सामने, और ये जो आठ ए बी है, ये दोनों जो पाँच ए बी और आठ ए बी है, ये दोनों समान पद हैं, तो इनको पहले हम यहीं पर हल कर लेते हैं पाँच ए बी और आठ ए बी को। तो इसको अगर हम करें हल करेंगे तो चौदह ए तो ऐसे ही लग जाएगा, इन दोनों को ये माइनस हो जाएंगे तो ये तीन ए बी आ जाएगा, प्लस में ग्यारह आ जाएगा। अब चौदह ए है जो ए वाले सात के सामने हमने लिख देना है, ग्यारह जो बिना चर के है इसको ग्यारह के सामने लिख दिया। अब ये जो तीन ए बी है माइनस का, हम ए बी के सामने यहाँ पर माइनस तीन ए बी लिख देंगे, जहाँ पर मैंने पाँच बी लिख दिया था गलती से, ये तीन ए बी आपने लिख देना है। तो तीन ए बी जो है माइनस का है और दो प्लस का है, तो ये दोनों घटकर माइनस एक ए बी आ जाएगा, क्योंकि तीन बड़ा है माइनस का, तो ये माइनस का एक ए बी आ जाएगा। और चौदह और सात दोनों प्लस के हैं, जुड़ जाएंगे, इक्कीस ए हो जाएगा। और यहाँ पर ग्यारह में से ग्यारह घट जाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा, इसीलिए जीरो मैंने यहाँ पर लगाया नहीं, यानी इनको आप काट भी सकते हैं। तो इस तरह आपने इस सम को सही कर लेना है। इसके बाद आइए अब जो आगे है हमें आठ नंबर सम में हमें दिया हुआ है वर्षा व रौनक के सवाल बारह एक्स वाई प्लस आठ वाई माइनस चौदह एक्स में से दस एक्स वाई माइनस दो वाई प्लस तेरह एक्स को घटाओ को निम्न प्रकार से किया। दोनों ने इस प्रकार रौनक ने किया, ये दोनों बारह एक्स वाई प्लस आठ वाई माइनस चौदह एक्स के सामने जो समान पद है दस एक्स वाई लिख लिया, एक्स वाई के सामने दो वाई आठ वाई के सामने लिख लिया, तेरह एक्स तेरह एक्स चौदह एक्स के सामने लिख लिया। तो इन दोनों को इसने समान पद के सामने समान पद लिखकर जोड़ा है। अब जो दस है इनको इसने घटाना है तो घटाना है तो इसने दस के आगे माइनस का साइन लगा दिया है, यानी इसने बारह में से दस को घटाकर दो एक्स वाई लिख दिया, आठ में से दो को घटाकर प्लस के छः वाई लिख दिया, और चौदह में से तेरह को घटाकर एक्स अकेला एक एक्स आ गया ये लिख दिया। तो इसने इस तरह से इसको किया है। तो अब जो दूसरे साइड वर्षा ने किया है तो हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, जैसे वर्षा ने किया है, जो नीचे वाली जो संख्याएं होती हैं उन सभी के साइन बदलने होते हैं। जो पहले दस पर प्लस है तो इसने यहाँ इसका माइनस करके लिखा है, जो माइनस दो पर माइनस है तो इसने नीचे प्लस लिखा है, और तेरह पर माइनस है तो प्लस है तो इसने इसको माइनस कर दिया। अब दस, बारह में से दस जो कम हो जाएंगे तो दो एक्स वाई प्लस का आ जाएगा क्योंकि बारह प्लस के बड़े हैं। अब आठ जो प्लस के हैं और दो जो इनका इसका साइन चेंज हो गया दो का, तो ये भी प्लस का हो गया, तो आठ और दो जुड़कर दस प्लस के आ जाएंगे, दस वाई। अब चौदह जो है माइनस के थे चौदह एक्स और तेरह भी माइनस के हो गए क्योंकि इसका साइन बदल दिया, तो ये दोनों माइनस के हो गए, तो ये दोनों जुड़कर माइनस सताई एक्स हो जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों, जो ये वर्षा ने सम किया है साइन चेंज करके, वर्षा का ये सम सही है। किसने सवाल सही किया कारण देकर बताओ। वर्षा ने सम सही किया क्योंकि घटाने वाली संख्या के सभी पदों के निशान बदलने हैं, जबकि रौनक ने केवल पहले पद दस एक्स वाई का ही, ये देखिए रौनक ने दस एक्स वाई का ही निशान बदला है। तो अब आगे जो है इसके बाद लिखा हुआ है, इस आधार पर तुम कोई नियम बता सकते हो, बताओ। घटाने वाली संख्या के निशान बदलने होते हैं, यानी जो नीचे हम जो संख्या लिखकर, जैसे मैंने सात में से पाँच को घटाना है तो अब पाँच के ऊपर प्लस है तो इसका साइन हमने माइनस करना है, तो ये घटकर दो आ जाएगा। इस तरह जितनी भी नीचे संख्याएं होती हैं उन सभी के निशान बदलने होते हैं। प्लस वाली संख्या का माइनस करना होता है और जो माइनस होता है उसको प्लस कर देना होता है। तो इस तरह निशान बदल कर आपने करना है। तो इसके बाद अब तुम करो, तो यहाँ पर पहले सम में लिखा हुआ है दो पी स्क्वायर में से माइनस सात पी स्क्वायर को घटाओ, तो दो पी स्क्वायर लिखेंगे पहले और माइनस का जो सात पी है इसको लिखेंगे, घटाएंगे तो इसका निशान बदलकर प्लस का हो जाएगा। तो इसके निशान को जैसे हमने प्लस का कर लिया, अब दो के ऊपर भी प्लस है तो दोनों जुड़कर प्लस के नौ पी स्क्वायर हो जाएंगे। इसके बाद सेकंड सम है, इसमें हमें यहाँ पर दिया हुआ है माइनस बारह ए बी में से दो ए बी को घटाओ, तो अब दो ए बी जो है बारह ए बी के नीचे लिखेंगे हम, तो ये दो ए बी प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा घटाने पर। तो अब दोनों पर साइन माइनस के हो गए तो ये दोनों जुड़ जाएंगे और चौदह ए बी, क्योंकि दोनों पर साइन माइनस है तो माइनस का साइन ही आएगा। अब जो नेक्स्ट सम है इसके बाद दो तीन नंबर सम है, इसमें लिखा हुआ है तीन एक्स वाई माइनस दो एक्स स्क्वायर माइनस दो वाई में से छः एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स वाई प्लस सात वाई स्क्वायर को घटाओ। तो हमने इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। तो अब इसके हमने साइन जो है पहले जो संख्या लिखी हुई थी तीन एक्स वाई, इसके नीचे मैंने सारी जो सेकंड संख्या थी वो लिख दी।
जो चार, जो माइनस चार एक्स वाई है वो पहले पद के सामने तीन एक्स वाई के सामने लिख दिया और दो एक्स स्क्वायर के नीचे छः एक्स स्क्वायर लिख दिया और दो वाई स्क्वायर के नीचे सात वाई स्क्वायर था वो प्लस का है जो ये लिख दिए। अब हमने नीचे जो पहली संख्या माइनस में इसका प्लस कर देना है और जो सेकंड प्लस की है छः एक्स स्क्वायर इसका साइन माइनस का हो जाएगा और जो सात प्लस का सात वाई है, वाई स्क्वायर है, ये भी माइनस का हो जाएगा। तो पहले हम दोनों पद अब तीन एक्स वाई भी प्लस का हो गया और चार एक्स वाई तो ये जुड़कर सात एक्स वाई प्लस के आ जाएंगे। अब दो तो जो तीन एक्स वाई हैं ये भी प्लस के हैं और चार एक्स वाई भी प्लस के हैं तो ये प्लस के सात एक्स वाई हो जाएंगे जुड़कर। इस तरह ये दो माइनस के हैं और छः भी माइनस के हैं तो ये दोनों सेम साइन के हैं तो ये भी जुड़कर आठ एक्स स्क्वायर यानी माइनस का आठ एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर दो माइनस वाई, दो वाई स्क्वायर माइनस का और सात वाई स्क्वायर भी माइनस का है तो ये दोनों जुड़कर माइनस के नौ वाई स्क्वायर हो जाएंगे। तो इस तरह आपने तीन नंबर सम करना है। इसके बाद नेक्स्ट है चार नंबर सम है हमारे पास। तो चार नंबर सम में हमें दिया हुआ है चौ बयालीस P square mi P square Q plus बाईस पी स्क्वायर प्लस तीस क्यू स्क्वायर में से माइनस ग्यारह पी स्क्वायर माइनस सात क्यू स्क्वायर प्लस छब्बीस पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर को घटाना है। तो बयालीस के नीचे हम जो P square minus Q square वाली संख्या है छब्बीस पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर समान पद लिख देंगे। इसके बाद पी बाईस पी स्क्वायर के नीचे माइनस ग्यारह पी स्क्वायर लिख देंगे और तीस क्यू स्क्वायर के नीचे जो क्यू वाला समान पद है सात क्यू स्क्वायर माइनस लिख देंगे। अब आपने इनके साइन चेंज कर लेने हैं। छब्बीस प्लस का है तो इसको माइनस का और ग्यारह माइनस का है तो ये नीचे प्लस का हो जाएगा और सात जो माइनस का है सात क्यू स्क्वायर तो ये प्लस का हो जाएगा। अब बयालीस प्लस के हैं और छब्बीस माइनस के हैं तो ये माइनस हो जाएंगे और सोलह पी स्क्वायर क्यू प्लस का आ जाएगा क्योंकि बयालीस प्लस के बड़े हैं तो बड़े वाला साइन लगाना होता है। अब बाईस प्लस के हैं पी स्क्वायर और ग्यारह पी स्क्वायर भी प्लस के हैं तो ये दोनों जुड़कर तैंतीस पी स्क्वायर हो जाएगा और तीस क्यू प्लस का है और सात क्यू भी प्लस का है तो ये भी जुड़कर सैंतीस क्यू स्क्वायर आ जाएगा। इसके बाद अगला जो सम है आपकी स्क्रीन पर है पाँच नंबर सम। तो पाँच नंबर सम में देखिए हमें यहाँ पर लिखा हुआ है चार एम स्क्वायर एन प्लस तीन एन स्क्वायर एम माइनस सात एम एन में से तीन एम स्क्वायर एन प्लस सात एन एम प्लस चौदह घटाओ। तो मैंने पहले ये संख्या लिख ली है, सात चार एम स्क्वायर एन प्लस तीन एन स्क्वायर माइनस सात एम एन। तो बच्चों जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ उसी तरीके से आप कर लेना, और थोड़ा सा आसान तरीका है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो इसके नीचे जो पहली तीन एम स्क्वायर है, तीन एम स्क्वायर के नीचे लिख लिया और सात एम एन के नीचे प्लस का सात एन एम लिख दिया और प्लस चौदह। तो अब हम अगर दोनों पहले संख्याओं को देखें तो यहाँ प्लस है और ये प्लस है, जो माइनस का हो जाएगा नीचे वाला, तो चार में से तीन घटकर एक एम स्क्वायर एन प्लस का आ जाएगा और तीन एन स्क्वायर एम ऐसे ही लगा देंगे। और जो सात एम एन माइनस का है और नीचे भी माइनस का है सात एम एन, तो ये जुड़कर चौदह एम एन माइनस का आ जाएगा और प्लस चौदह जो है प्लस के थे वो माइनस के हो गए, साइन चेंज करने पर उनको हम माइनस के चौदह लगा देंगे। इसके बाद प्यारे बच्चों आप देखिएगा जो ये समान पद हैं दोनों, एक एम एन स्क्वायर और तीन एन एम स्क्वायर, ये दोनों आपने जोड़ देने हैं। ये चार एम स्क्वायर एन हो जाएगा और चौदह एम एन और माइनस चौदह ऐसे ही साथ में लग जाएगा। अब आगे इसी का आठ नंबर का लास्ट पार्ट है, दो सिक्स नंबर दो एन स्क्वायर माइनस चार एन स्क्वायर प्लस सात एन स्क्वायर में से छः एन स्क्वायर माइनस तेरह को घटाओ। तो सबसे पहले मैंने ये वाली जो पहली संख्या थी इसको सॉल्व किया, दो एन स्क्वायर माइनस चार एन स्क्वायर प्लस सात एन स्क्वायर। तो सात और दो जो हैं दोनों प्लस के हैं, ये जुड़कर नौ एन स्क्वायर हो गया और इसमें से माइनस चार एन स्क्वायर किया तो ये पाँच एन स्क्वायर आ जाएगा। यानी इस संख्या को सॉल्व करके ये हमारे पास पाँच एन स्क्वायर आ जाता है। ये जो मैंने लिख दिया, इसके नीचे छः एन स्क्वायर माइनस तेरह लिखा, फिर इनके साइन चेंज किए, छः के आगे माइनस हो गया और तेरह के आगे प्लस हो गया, तो पाँच एन स्क्वायर भी प्लस का और छः एन स्क्वायर भी प्लस का है, सॉरी छः एन स्क्वायर माइनस का है और पाँच एन स्क्वायर प्लस का है, तो माइनस छः में से पाँच कट कर एक एन स्क्वायर आ जाएगा और प्लस में ये तेरह ऐसे ही लग जाएंगे। तो अब आगे हमें ये लिखा हुआ है, एक पद को घटाने का अर्थ है उसके योज्य प्रतिलोम को जोड़ना। घटाए जाने वाले व्यंजक के प्रत्येक पद के नीचे लिखे चिन्ह से यह जानने में मदद मिलती है कि कौन सी संक्रिया की जानी है। तो यानी हमने जब भी किसी सम को करना है तो घटाओ में पहले उसके जो साइन चेंज करने हैं उसके आधार पर, उन साइन के आधार पर, जैसे यहाँ पर छः के आगे अब माइनस है और पाँच के आगे प्लस है, तो जो नीचे हमने साइन लगाया है माइनस का, उसी आधार पर हम देखेंगे कि ये अब जुड़ेंगे या घटेंगे। तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है कौन सी संक्रिया की जानी है। तो आइए अब नीचे हमें कुछ सम दिए हुए हैं नौ नंबर में।
इनको देखते हैं। X बराबर वाई और x बराबर चार और y बराबर तीन मानते हुए नीचे दिए बीजीय व्यंजकों को सरल कीजिए। तो अब हमने इन बीजीय व्यंजकों को सरल करना है। तो इनकी जो वैल्यू है, जैसे इनमें सभी सही और रिक्त स्थान में सही चिन्ह बड़ा छोटा या बराबर का भरो। तो पहले सम में जैसे संख्या लिखी हुई है तीन ब्रैकेट में दो एक्स प्लस एक और दूसरा लिखा है पाँच एक्स प्लस वन। तो पहले मैंने ये तीन दो ब्रैकेट में दो एक्स प्लस एक को लिया और x की वैल्यू मैंने यहाँ चार भर के इसके साथ गुना किया तो ये चार दूनी आठ हो जाएगा और एक मैंने जोड़ दिया तो ये नौ आ गया और तीन के साथ मैंने जब गुना किया तो ये नौ तिया सताईस आ गया, जो मैंने सताईस यहाँ से उठाकर यहाँ लिख दिया। अब दूसरी साइड पे पाँच एक्स प्लस एक है तो मैंने पाँच गुना एक्स की वैल्यू चार भर दी, पाँच गुना चार प्लस एक तो पाँच चौका बीस और एक जोड़ दिया तो इक्कीस आ गया। इक्कीस यहाँ पर दूसरी साइड में लिख दिया। तो अब आप देखिए सताईस और इक्कीस में से कौन सा बड़ा है? सताईस बड़ा है। तो सताईस का मतलब ये वाली जो तीन ब्रैकेट में दो एक्स प्लस एक है, ये संख्या पाँच एक्स प्लस एक से बड़ी है। इसी तरह प्यारे बच्चों आपने सेकंड सम करना है। इसमें लिखा हुआ है माइनस एक्स स्क्वायर माइनस पाँच, तो आपने जो है माइनस एक्स स्क्वायर माइनस पाँच में एक्स की वैल्यू भरनी है। एक्स की वैल्यू माइनस जो चार है वो आ जाएगा माइनस ब्रैकेट में चार की पावर दो और चार को दो बार हम गुना करेंगे तो ये माइनस सोलह आ जाएगा और माइनस पाँच को जोड़ देंगे इसमें तो ये माइनस इक्कीस बन जाएगा, यानी इसको सॉल्व करके माइनस इक्कीस आ जाएगा। और दूसरी जो पाँच एक्स माइनस तीन एक्स प्लस माइनस चार लिखा है, इसको अब अगर हम सॉल्व करेंगे तो पहले अगर हम देखें माइनस एक्स पाँच एक्स में से तीन एक्स को माइनस करें तो दो एक्स आ जाता है और माइनस चार मैंने साथ में लगा दिया। एक्स की वैल्यू चार भरी तो दो गुना चार, चार दूनी आठ, आठ में से चार माइनस किया तो ये चार आ गया। तो अब देखिए हम माइनस इक्कीस और माइनस चार जो आए हैं दोनों को हल करके तो माइनस इक्कीस छोटा है, इसका मतलब एक्स स्क्वायर माइनस पाँच छोटा है पाँच एक्स माइनस तीन एक्स माइनस चार से ये छोटा है। आइए अब अगला सम देखते हैं। इसका अगला सम इसका है, इसमें हमें यहाँ पर लिखा हुआ है माइनस एक्स वाई और प्लस एक, दूसरी ओर है दो वाई माइनस तीन एक्स माइनस चार। तो माइनस एक्स वाई इनकी अगर वैल्यू भरें हम एक्स की वैल्यू चार और वाई की तीन, तो ये माइनस चार गुना तीन चार तीन बारह हो जाएगा और एक जो है इसमें से कम हो जाएगा तो ये माइनस ग्यारह आ जाएगा जो मैंने यहाँ लिखा है। दूसरी ओर दो वाई माइनस तीन एक्स माइनस चार में वाई और एक्स की वैल्यू भरेंगे तो ये दो गुना तीन, तीन गुना चार माइनस चार आ जाएगा। इनको गुना करेंगे तो ये छः माइनस बारह माइनस चार आ जाएगा। बारह और चार को जोड़ेंगे तो ये सोलह, छः और माइनस सोलह आ जाएगा और घटकर माइनस दस आ जाएगा जो मैंने यहाँ लिखा है। तो अब देखिए जो माइनस ग्यारह है माइनस दस से छोटा है, इसका मतलब ये है कि इसके जो साथ में संख्या है माइनस एक्स वाई प्लस एक, दो वाई माइनस तीन एक्स माइनस चार से छोटा है। तो इस तरह आपने तीसरा सम करना है। आइए अब चौथा देखते हैं।
अब चार नंबर सम में लिखा हुआ है दो ब्रैकेट में तीन x square plus y plus एक और दूसरी ओर लिखा है सात x y minus y square plus one. तो इन दोनों में हम एक्स और वाई की वैल्यू भरेंगे तो जो जी हल आ रहा है आप देख लीजिए। इसका हल देखिए आपकी स्क्रीन पर है। जो पहले मैंने पहली संख्या ली दो x square plus y plus एक ब्रैकेट में, तो एक्स स्क्वेयर की जगह मैंने चार स्क्वेयर कर दिया और वाई की वैल्यू मैंने तीन भर दी। अब दो गुना तीन गुना चार की वर्ग करेंगे तो ये सोलह आ जाएगा, सोलह गुना तीन प्लस एक। अब सोलह और तीन को गुना किया, सोलह तिया अड़तालीस और अड़तालीस को तीन के साथ गुना किया तो ये एक सौ चवालीस आता है और एक इसके बीच में मैंने जोड़ दिया तो एक सौ पैंतालीस आ गया और दो के साथ गुना की तो यह दो सौ नब्बे आ गया। इस तरह दूसरी साइड में सात x y minus y square plus एक लिया, एक्स और की वैल्यू तीन और वाई की चार भरकर इसको गुना किया और वाई की वैल्यू यहाँ पर फिर से तीन स्क्वायर भरा प्लस एक, तो सात दिया इक्कीस और इक्कीस चौका चौरासी आ गया, चौरासी में से ये तीो तीो नौ और प्लस एक लिख दिया यहाँ पर। चौरासी और एक को जब हम जोड़ेंगे तो ये पचासी हो जाता है यानी एट्टी फाइव और इसमें से नौ माइनस कर दिया तो ये सेवेंटी सिक्स आ गया हमारा। तो इस तरह से इसको हमने सॉल्व किया है सम को। तो आइए अब हम देखते हैं जो पीछे जो मैंने आपको सम दिख करवाया है, जो इसका चौ-, चौथा पार्ट है, इसमें हमने कौन सा साइन लगाना है। तो यहाँ पर हमने दो सौ नब्बे लिख दिया और दूसरी ओर छिहत्तर लिख दिया, तो दो सौ नब्बे छिहत्तर से बड़ा है, इसका मतलब दो ब्रैकेट में तीन एक्स स्क्वायर प्लस वाई, तीन एक्स स्क्वायर वाई प्लस एक ब्रैकेट बंद, ये जो है बड़ा है सात x y minus y square plus एक से। इसी तरह जो अगला सम है x square plus y square और चार एक्स वाई प्लस तीन एक्स वाई में एक्स और वाई की हमने वैल्यू भरनी।
तो देखिए पहले हम x की जगह पर चार का स्क्वायर लिखेंगे और y की जगह पर तीन का स्क्वायर, इनको स्क्वायर करेंगे चार का सोलह और तीन का नौ, इनको जोड़ देंगे तो ये पच्चीस आ जाएगा। दूसरी ओर चार एक्स प्लस तीन वाई, चार गुना एक्स की वैल्यू चार और वाई की वैल्यू तीन बार दी है यहाँ पर, तो इनको गुना करेंगे चौको चौकी सोलह और तियो तियो नौ, और सोलह और नौ को जोड़ेंगे तो पच्चीस, यानी पाँच नंबर सम का जो उत्तर है हमारा, दोनों संख्याएं बराबर आ रही हैं। तो आपने यहाँ पर x square plus y square बराबर पच्चीस और दूसरी ओर भी इसकी वैल्यू पच्चीस आई है, तो यहाँ पर बराबर का निशान लगा देना है, यानी ये दोनों संख्याएं आपस में बराबर हैं। तो आइए अब जो नेक्स्ट यहाँ पर लिखा हुआ है दस नंबर सम में, नीचे दी गई सारणी को समझो और पूरा करो। तो समीकरण एक हमें यहाँ लिखा हुआ है x प्लस दो बराबर दस, तो दो में क्या जोड़ें कि दस आ जाए। तो आपने दो में यहाँ पर क्या जोड़ें कि दस आ जाए, तो आप देख रहे हैं अगर आठ हम जोड़ दें तो दस आ जाएगा, तो समीकरण में हमने आठ जोड़ दिए। अब आगे लिखा है x माइनस छः बराबर बीस, किस संख्या में छः छः घटाएं कि शेष बीस आ जाए। तो आपके लिए मैंने यहाँ पर सम को करके बताया है कि कैसे करना है। ये छः यहाँ पर माइनस के हैं दूसरी साइड में, इस साइड आकर प्लस के हो जाएंगे, इनको जोड़ेंगे तो छब्बीस आ जाएगा। तो यानी अगर हम छब्बीस में छः घटाएं तो शेष बीस बचता है, तो हमारा उत्तर छब्बीस आ जाता है। इसके बाद नेक्स्ट सम है एक्स स्क्वायर प्लस चार बराबर बीस, किस संख्या के वर्ग में चार जोड़ें की योग बीस आ जाएगा। तो उसी तरह आपने चार को पहले दूसरी साइड ले जाना है, तो ये माइनस का हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर बीस माइनस चार और ये माइनस होकर सोलह आ जाएगा। अब आप देख लीजिए सोलह किस संख्या का वर्ग है, तो सोलह चार का वर्ग है, चौको चौकी सोलह होता है। तो यानी चार, अगर हम चार के वर्ग में अगर हम चार जोड़ दें तो बीस आ जाता है। तो अब आगे जो सम लिखा हुआ है हमें, इसमें लिखा हुआ है दो पी स्क्वायर प्लस सात बराबर सेवेंटी फिफ्टी सेवन। तो अब हमने पी स्क्वायर से इसको सॉल्व करके पी की वैल्यू निकाल लेते हैं। पहले सात दूसरी साइड में जाकर माइनस हो जाएगा, यानी सत्तावन माइनस सात, तो दो बी स्क्वायर बराबर पचास आ जाएगा माइनस करके, और पी स्क्वायर बराबर यहाँ पर दो को हम दूसरी साइड में ले जाएंगे और काट देंगे तो ये पच्चीस आ जाता है, यानी पी स्क्वायर बराबर पच्चीस। अब पाँच, अगर पच्चीस को हम देखें तो ये पाँच का वर्ग है, तो यानी पी की वैल्यू हमारे पास पाँच आ जाएगी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे P के वर्ग के दुगने में, यहाँ पर लिखा हुआ है जो P के वर्ग के दुगने में सात जोड़ने पर सतावन आता है। तो P की वैल्यू हमारे पास जो हमने सॉल्व किया कितनी आ गई, पाँच आ गई। अब अगला जो सम है इसमें लिखा है तीन एम प्लस दो बराबर पचास, तो दो को हम दूसरी साइड में ले जाएंगे पहले, तो ये माइनस हो जाएगा दो पचास में से, तो अड़तालीस आ जाएगा। अब तीन जो है उसके साथ डिवाइड हो जाएगा। देखिए ज़रा दोबारा से, अब तीन एम बराबर क्या हो जाएगा, पचास में से दो माइनस हो जाएंगे तो तीन एम बराबर अड़तालीस आ जाएगा। और तीन को हम डिवाइड कर देंगे इसके नीचे ले जाकर, जैसे मैंने यहाँ पर किया है, तो अड़तालीस बटा तीन हो जाएगा। इसको अगर काटेंगे हम तो ये सोलह आ जाएगा, यानी एम की वैल्यू हमारे पास सोलह आ गई। तो इसको यहाँ पर हम m की वैल्यू सोलह लिख देंगे और यहाँ पर हम स्टेटमेंट बना देंगे m के तीन गुने में दो जोड़ने पर पचास आता है। तो आइए अब नेक्स्ट सम देखते हैं। इसमें हमें क्या लिखा हुआ है ग्यारह नंबर सम में, तो यहाँ लिखा हुआ है जब p बराबर माइनस चार हो तो निम्न व्यंजकों के मान ज्ञात कीजिए। तो हम हमने तीनों समों में p m इनका वैल्यू निकालनी है। जैसे पहले सम में यहाँ पर हमने ये जो लिखा हुआ है पाँच पी माइनस चार, तो p की वैल्यू हमने माइनस चार इसमें भर देनी है और फिर पाँच को चार के साथ गुना करेंगे तो ये पाँच चौका बीस माइनस का आएगा और चार भी माइनस का है, तो ये दोनों जुड़कर माइनस के चौबीस आ जाएंगे। इस तरह सेकंड सम में जो आपने p की वैल्यू है p पाँच पी स्क्वायर प्लस पाँच पी माइनस तीन, इनमें p की जगह पर माइनस चार का स्क्वायर और सेकंड में पाँच गुना माइनस चार माइनस तीन आ जाएगा। अब चार का वर्ग करेंगे तो ये सोलह आएगा और सोलह को पाँच के साथ गुना करेंगे तो अस्सी आ जाएगा, प्लस माइनस माइनस और पाँचों का बीस आ जाएगा, यानी बीस माइनस का और माइनस तीन। अब बीस और तीन माइनस के हैं तो ये दोनों जुड़कर माइनस तेईस हो जाएंगे। अस्सी में से तेईस घटा देंगे तो इसका मान है जो सत्तावन यानी फिफ्टी सेवन आ जाएगा। अब इसके बाद इसका जो अगला सम है, यहाँ पर हमें दी हुई है वैल्यू जो पी की की तीन प्लस दो P square plus P minus दो। इस तरह आपने पी की वैल्यू सभी में भर देनी है। पहले में हम पी का घन करेंगे यानी चार का घन करेंगे तो ये चौंसठ आ जाएगा माइनस का। जब पावर आपने ये ध्यान रखना है, जैसे यहाँ पर चार के ऊपर माइनस, चार के ऊपर पावर जो है विषम संख्या है, विषम संख्या है तो आपने माइनस साथ में लगा देना है। और यहाँ पर जो सेकंड सम में p की पावर प्लस सम संख्या थी दो तो उस समय हमने यहाँ पर अस्सी के ऊपर प्लस नहीं लगाया, विषम हो तो आपने लगाना है। अब सेकंड में पी स्क्वायर है तो यहाँ पर माइनस ये चार के ऊपर लगाया, ये ख़त्म हो जाएगा। चौको चौकी सोलह और दो के साथ गुना करेंगे तो ये बत्तीस आ जाएगा। नेक्स्ट जो प्लस माइनस करेंगे तो ये माइनस का चार आ जाएगा और माइनस दो। तो ये जो आपने इस तरह से जो माइनस चौंसठ है और माइनस चार और माइनस दो को जोड़ देना है तो ये माइनस सत्तर आ जाएगा और प्लस बत्तीस है जो ये माइनस हो जाएंगे सत्तर में से, तो माइनस अठतीस इसका उत्तर आ जाएगा। तो तो यहाँ पर अब बारह नंबर सम में लिखा हुआ है जब x बराबर जीरो, y बराबर एक तथा z बराबर माइनस एक हो तो निम्न व्यंजकों के मान ज्ञात कीजिए। तो तीन एक्स प्लस तीन वाई पहला सम है, x की वैल्यू हमने जीरो भर दी है, तीन गुना जीरो, और y की वैल्यू एक भरनी है, तीन गुना y। तो तीन को जीरो के साथ गुना करेंगे तो यह जीरो हो जाएगा और तीन एकम तीन, तीन में जीरो को जोड़ेंगे तो तीन ही आ जाएगा। इसी तरह अगला जो सम है तीन एक्स स्क्वायर प्लस तीन Y square plus Z second sum, तो x और y की वैल्यू हमने z की वैल्यू तीनों की भरनी है, x की जीरो भर दी, जीरो की दो, फिर नेक्स्ट प्लस तीन गुना एक की पावर दो और z की वैल्यू माइनस एक भर दी है। तो पहली टर्म फिर वही से जीरो का वर्ग करेंगे तो जीरो आ जाएगा और तीन के साथ गुना करेंगे तो जीरो, तो पहली टर्म जीरो हो गई, इसको छोड़ दिया। अब तीन को एक का वर्ग करेंगे तो एक आएगा और तीन के साथ गुना करेंगे तो ये तीन आ गया है और प्लस माइनस माइनस करके ब्रैकेट खोलेंगे तो ये एक आ जाएगा, माइनस एक, तीन माइनस एक और माइनस करेंगे तो हमारे पास तीन माइनस एक दो आ जाएगा। तो इस तरह सेकंड सम करना है बारहवीं का। और इसके बाद तेरह नंबर सम, बारह नंबर सम का दूसरा तीसरा पार्ट है चार एक्स स्क्वायर प्लस दो वाई स्क्वायर प्लस तीन जेड स्क्वायर। तो यहाँ पर चार प्लस जीरो एक्स की वैल्यू जीरो का वर्ग प्लस दो गुना वाई की वैल्यू एक प्लस तीन गुना वाई की जेड की वैल्यू माइनस एक भर दी है। तो पहली टर्म जीरो हो गई, दो को एक के साथ गुना किया तो दो आ गया, माइनस एक का वर्ग करेंगे तो एक आ जाएगा और तीन के साथ गुना करेंगे तो तीन आ गया और दो और तीन को जोड़ दिया तो पाँच आ गया। इस तरह <clears throat> चार नंबर सम में तीन x square Y Z plus दो X Y square plus X Y Z, यहाँ पर हमने पहले तीन गुना एक्स की वैल्यू जीरो भरनी है, जीरो का वर्ग गुना एक गुना माइनस वन जेड की वैल्यू प्लस दो गुना एक्स की वैल्यू जीरो गुना वाई की वैल्यू एक भर दिए एक का वर्ग, फिर प्लस जीरो गुना एक गुना माइनस एक्स, यानी एक्स वाई जेड तीनों की ये वैल्यू भर दी है हमने। अब यहाँ पर पहली टर्म में जीरो है और जीरो का वर्ग करेंगे जीरो और साथ वाली संख्या के साथ गुना करेंगे तो यह जीरो हो जाएगा। इस तरह दो को जीरो के साथ गुना करेंगे तो यह टर्म भी जीरो हो जाएगी और इस टर्म को भी जीरो के साथ तीसरी को एक गुना माइनस एक गुना जीरो इसको करेंगे तो ये भी जीरो, तो यानी इसका आंसर जीरो आ जाएगा। अब अगला जो पाँच नंबर सम है इसमें लिखा हुआ है y square plus x y plus four, तो y की वैल्यू एक दी हुई है, एक का वर्ग प्लस x की वैल्यू जीरो गुना एक प्लस चार, तो x का एक का वर्ग एक आ गया और बीच वाली टर्म जीरो और एक की गुना जीरो हो गई और प्लस चार लगा दिया हमने, इनको जोड़ा तो पाँच हो गया। इस तरह अगले सम में y square x plus x square y, y square की एक वैल्यू भरी, एक का वर्ग गुना जीरो, अब x की वैल्यू हमने जीरो का वर्ग कर दिया गुना एक, तो यहाँ भी जीरो के साथ गुना हो रहा है एक का वर्ग तो ये जीरो हो गया और यहाँ पर भी जीरो के साथ जीरो का वर्ग जीरो और एक के साथ गुना किया तो जीरो, यानी दोनों जीरो हो गए और जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो जीरो ही आ जाएगी। अब अगला सम इसके बाद लिखा हुआ है निम्न पैटर्न को समझते हुए सारणी भरो। तो यहाँ पर हमें पहले आकृति दी हुई है जैसे त्रिभुज, फिर इसका परिमाप दिया हुआ है डैश गुना भुजा, यानी इसकी तीन भुजाएं हैं तो तीन गुना भुजा किया हुआ है और भुजा को अगर एल मान लें तो भुजा की जगह एल लिख दिया, यानी तीन गुना एल, तो यह तीन एल आ गया। तो इस तरह अगर चार भुजाएं हों, जैसे वर्ग है तो चार गुना भुजा, जितनी भुजाएं हैं परिमाप में उसके साथ गुना करते जाना है। चार गुना भुजा की जगह पर एल लिख दिया तो चार गुना एल, चार एल आ गया। इस तरह अब हमें दिया हुआ है पांच आकृतियों वाली जो पंचभुज है उसका परिमाप कितना आएगा, पाँच गुना भुजा यानी पाँच एल आ जाएगा। छठभुज में छः भुजाएं हैं तो छः गुना भुजा छः एल। सप्तभुज में सात भुजाएं हैं तो सात गुना भुजा ये सात एल आ जाएगा। अब आगे हमें लिखा हुआ है अगले पेज पर, सारणी को देखकर क्या तुम कोई नियम बता सकते हो। तो यहाँ पर हमने जो नियम आ रहा है उसको लिखना है। तो यहाँ पर हमने लिखना है भुजा की संख्या, जितनी भी भुजाएं हों भुजाओं की संख्या गुना भुजा का माप। नियम क्या बनेगा? भुजाओं की संख्या गुना भुजा का माप। जैसे मान लीजिए हमारे पास पीछे जो वर्ग की आकृति दिखाई गई थी, इसकी चार भुजाएं हैं, तो भुजाओं की संख्या पर हम चार लिख देंगे गुना। यब अब भुजा का माप मान लीजिए तीन तीन दिया हुआ है, तीन तीन सेंटीमीटर, तो भुजा की माप यानी भुजा की माप तीन से हम गुणा कर देंगे। तो यानी इसका जो नियम है वो वर्ग के लिए जो बना चार गुना भुजा। अगर वर्ग है तो वर्ग का परिमाप क्या होगा? चार गुना भुजा। अगर त्रिभुज है तो तीन गुना भुजा, यानी भुजाओं की संख्या गुना भुजा का माप। जैसे चार भुजाएं हैं और प्रत्येक तीन है तो इसका भुजा परिमाप कितना आ जाएगा? बारह सेंटीमीटर या बारह मीटर आ जाएगा। तो अब आगे हमें लिखा हुआ है त्रिभुज के एक बिंदु से कितने विकर्ण खींचे जा सकते हैं? संजू, ओह, त्रिभुज में एक भी सम्मुख शीर्ष नहीं होता, एक भी नहीं, क्योंकि दो सम्मुख शीर्षों को मिलाने वाली रेखा विकर्ण कहलाती है। तो बबलू ने क्या जवाब दिया? क्योंकि उसमें दो सम्मुख शीर्षों को मिलाने वाली भुजा विकर्ण कहलाती है। जैसे मान लीजिए ये आकृति है और एक ये त्रिभुज है, तो इसमें वर्ग में जो ये सम्मुख, ये चतुर्भुज में ये सम्मुख शीर्ष हैं, तो इनको हम मिला देंगे तो ये विकर्ण बन जाएगा। इसी तरह ये और ये सम्मुख शीर्ष है, इनको मिलाएंगे तो ये विकर्ण। और त्रिभुज में अब इस शीर्ष के सम्मुख कोई शीर्ष नहीं, ये लाइन जरूर है, तो इस तरह से ये विकर्ण नहीं होगी। तो इसमें सम्मुख शीर्ष नहीं है, इसीलिए कोई भी त्रिभुज में विकर्ण नहीं होता है। आइए अब आगे हमें सारणी में क्या दिया हुआ है। नीचे दी गई सारणी में खाली स्थान भरो। आकृति त्रिभुज है, विकर्ण त्रिभुज में कोई नहीं लगेगा तो हम यहाँ पर कोई लाइन नहीं लगाएंगे, जीरो विकर्ण। तो आगे लिखा है प्राप्त त्रिभुजों की संख्या, तो त्रिभुज एक ही रहेगा अब जो एक है। तो अब दूसरा वर्ग में बताया है, अभी ये लाइन लगाई है, एक विकर्ण खींचना है हमें, यहाँ पर लिखा है एक शीर्ष से विकर्ण खींचो, एक शीर्ष से खींचना है तो ये वाली लाइन एक विकर्ण लग गया। तो अब इसके त्रिभुज कितने बन गए? दो बन गए, एक विकर्ण दो त्रिभुज। इसके बाद जो अगली आकृति दी हुई है, ये जो चतुर्भुज बनाया हुआ है तीन नंबर पर, इसमें भी हमने एक शीर्ष से, जैसे यहाँ से आपने ऐसे लाइन लगा दी या दूसरी तरफ ऐसे लगा दी, जैसे मैंने इस तरह से लगाई हुई है, तो इससे भी एक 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 विकर्ण एक लगाया है, तो एक विकर्ण और शीर्ष कितने हो गए? दो दो त्रिभुज हो गए, सॉरी इसमें दो त्रिभुज बन रहे हैं। तो हमें यहाँ पर कहा गया एक शीर्ष से विकर्णों की संख्या, तो एक शीर्ष से हमेशा याद रखना है, चतुर्भुज में एक ही विकर्ण लगता है। इसके बाद यहाँ पर ये पंचभुज दिया हुआ है, तो अगर आप इसी को जूम करके पहले देखें तो इसमें मैं आपको विकर्ण लगाकर दिखाता हूँ एक शीर्ष से, फिर मेरे वाली आकृति देखेंगे तो जैसे यहाँ से एक विकर्ण तो प्यारे बच्चों ये लग गया, सम्मुख शीर्ष है, और एक इसी तरह यहाँ लग गया, तो इस एक शीर्ष से दो विकर्ण लग रहे हैं। इसी तरह अगर आप किसी अन्य शीर्ष जैसे मान लीजिए यहाँ से लगाएं तो एक विकर्ण यहाँ लग रहा है और यहाँ लग रहा है। तो इस तरह मैंने अलग अलग विकर्ण लगाकर दिखाए हैं, पर आपने एक ही शीर्ष से लगाने हैं। जैसे ये लगा दिए तो अब यहाँ पर तीन त्रिभुज बन रहे हैं, तो हम यहाँ पर लिख देंगे एक ही बिंदु से एक ही शीर्ष से दो विकर्ण लगते हैं और इनसे एक, दो और तीन त्रिभुज बनते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने लिख दिया दो शीर्ष और तीन त्रिभुज। अब अगली आकृति को अगर आप देखें तो यहाँ पर मैंने शीर्ष लगाए हैं, इस बिंदु से इस यहाँ से तीन शीर्ष लग रहे हैं एक बिंदु से, और त्रिभुज कितने बने, एक, दो, तीन, चार। तो एक बिंदु से तीन विकर्ण और चार क्या हो गया, ये त्रिभुज बन गए। तो अब आगे चलते हैं अगला पेज। तो इस पेज पर लिखा हुआ है इस आधार पर तुम कोई नियम बता सकते हो, बताओ। तो आइए देखते हैं क्या नियम बनता है। एक शीर्ष से विकर्णों से बनने वाले त्रिभुजों की संख्या एक अधिक होती है विकर्णों की संख्या से। तो यहाँ पर साथ में आपने लिखना है विकर्णों की संख्या से, इसके बाद लिखना है विकर्णों की संख्या से। यानी कहने का मतलब एक शीर्ष से विकर्णों से बनने वाले त्रिभुजों की संख्या एक अधिक होती है विकर्णों की संख्या से। अगर दो विकर्ण बन रहे हैं जैसे हमने देखा पीछे, तो उसमें तीन त्रिभुज बनते हैं। अगर एक विकर्ण है एक शीर्ष से तो उसमें दो त्रिभुज बन रहे थे। जैसे चतुर्भुज में अगर एक शीर्ष से एक खींचा जा रहा है तो दो, पंचभुज में दो खींचे जा रहे थे तो वहाँ तीन बन रहे थे, और षटभुज में तीन खींचे जा रहे थे तो वहाँ पर चार त्रिभुज बन रहे थे। अब एक बात और यहाँ पर लिखी हुई है, किसी भुजा के एक शीर्ष से n माइनस तीन विकर्ण खींचे जा सकते हैं और त्रिभुजों की संख्या विकर्णों की से एक अधिक है। जो मैंने लिखा वही नियम यहाँ पर लिखा हुआ है। अब आगे लिखा हुआ है निम्नलिखित नीचे कुछ पंद्रह नंबर में नीचे कुछ आकृतियों के पैटर्न दिए गए हैं। इन आकृति प्रत्येक आकृति के पैटर्न में आकृति की संख्या बढ़ने से भुजाओं की संख्या भी बढ़ रही है। प्रत्येक पैटर्न के सामने आकृतियों की संख्या n हो जाने पर संख्या कितनी होगी, उसके लिए बीजीय व्यंजक लिखा है। जांच करो व बताओ कि बीजीय व्यंजक उस पैटर्न की भुजाओं की संख्या के लिए सही है या नहीं है। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है हमें त्रिभुज जो जी ये जो आकृति बन रही है इसमें जित कितनी भुजाएं हैं, इस त्रिभुज में तीन भुजाएं हैं। अगली जो आकृति है इसमें जो भुजाओं की संख्या पाँच हो गई, अगली जो संख्या है इसमें सात हो गई। तो हमें इसमें पूछा गया है नेक्स्ट चार नंबर आकृति में कितनी भुजाएं होंगी। तो भुजाओं की संख्या के लिए यहाँ एक पैटर्न दिया गया है दो एन प्लस एक। तो एन में हमने जो है जो यहाँ पर त्रिभुज बन रहे हैं, जैसे पहली आकृति में एक बन रहा है, यहाँ पर दो त्रिभुज बन रहे हैं, यहाँ पर तीन और इसमें चार त्रिभुज बन रहे हैं। तो त्रिभुजों की संख्या के साथ हमने गुना करना है। जैसे पहले में एक बन रहा है, दो गुना एक प्लस एक तो ये तीन आ जाएगा। अगले में दो गुना दो प्लस एक तो ये दो दूनी चार प्लस एक पाँच आ जाएगा, तीन दूनी छः प्लस एक तो ये सात हो गया। तो इसी तरह अगले में दो गुना चार करना है और प्लस एक तो ये चार दूनी आठ प्लस एक नौ आ जाएगा। तो इस तरह आपने किसी भी त्रिभुजों की संख्या को लेकर ये पैटर्न से भुजाओं की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। अब अगले पैटर्न में हमें यहाँ पर ये जो आकृति दी हुई है इसमें वर्ग दिया हुआ है, यहाँ पर चार भुजाएं हैं। अगले में जो है हमें पूछा गया है कि इस आकृति में कितनी हो गई, अगली तीन नंबर और चार नंबर में पूछा है। अगर दो वर्ग हो जाएं तो कितनी होंगी, तीन हो जाएं तो कितनी होंगी, और अगर चार वर्ग हो गए तो कितनी होगी। तो हमने यहाँ पर ये जो नियम हमें दिया है तीन एन प्लस एक, इस नियम में भुजाओं की संख्या वर्गों की संख्या भरते जाना है। जैसे पहले में एक है तो तीन गुना एक प्लस तीन गुना एक प्लस एक तो ये चार आ जाएगा। अगले में तीन गुना दो प्लस एक तो यह सात आ जाएगा। अगले में तीन एन प्लस एक, तीन की एन की वैल्यू तीन भरनी है, तीन गुना तीन प्लस एक तो तीन तीन नौ प्लस एक दस आ जाएगा। अगले में तीन एन प्लस एक तो तीन गुना चार प्लस एक तो ये तेरह आ जाएगी। यानी चार अगर वर्ग हों तो भुजाओं की संख्या उसमें तेरह हो जाएगी, एक साथ वो जुड़े हुए हों। इसके बाद हमें अगला पेज देखते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है अब नीचे दिए गए पैटर्न के लिए सारणी भरो। तो अब यहाँ पर इसमें दो वर्ग इस तरह से दिए हुए हैं, तो इनके लिए जो नियम बना बनाया है हमने इसमें कितनी भुजाएं हैं। तो अगर हम इन भुजाओं को गिने एक दो तीन चार पाँच छः सात भुजाएं हैं। तो इसी तरह अगर, अगर अगली आकृति में हम भुजाओं को गिनेंगे इस तरह तो ये बारह भुजाएं आएंगी।
अगली आकृति में जब तीन जो ये है इस तरह का जो जो पैटर्न पहले नंबर पर बन रहा है, ऐसे तीन पैटर्न जोड़ दिए तो उसमें सतारह भुजाएं आएंगी। तो इसके लिए जो नियम है वो क्या बनेगा, तो जो इस पैटर्न के लिए नियम बनता है वो ये है पाँच एन प्लस दो, जो मैंने यहाँ पर आपके लिए बनाकर लिखा हुआ है पाँच एन प्लस दो। अब एन की वैल्यू, अब हम जैसे पहले एक भरेंगे, ये एक पैटर्न है तो यहाँ पर पाँच गुना एक, पाँच गुना एक प्लस दो, पाँच एकम पाँच प्लस दो, तो ये सात आ जाता है। इसी तरह अगर अब इसमें दोबारा से हम एन की वैल्यू दो भरेंगे तो पाँच गुना दो प्लस प्लस दो, तो ये पाँच दूनी दस प्लस दो, तो ये बारह जो है भुजाओं की संख्या आ जाएगी। मैंने गलती से तेरह लिख दिया तो यहाँ बारह लिखना है। अब अगले में तीन ये पैटर्न बन रहे हैं, दोबारा से देखिए एक दो और तीन, तो पाँच एन, एन की जगह तीन भरकर पाँच गुना तीन प्लस दो, पाँच तीन पंद्रह और दो सतारह हो जाएंगे। इसी तरह जब नौ भुजाएँ दी हों तो पाँच गुना नौ, नौ पाँच पैंतालीस प्लस दो, तो इसमें भुजाओं की संख्या सैंतालीस हो जाएगी। और यदि एन हो तो एन के लिए हमने ये नियम शुरू में लिख दिया पाँच एन प्लस दो। तो इस तरह इस पैटर्न को आपने पूरा करना है। अब आगे लिखा हुआ है अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों को देखो और बताओ, ऐसे अक्षर जिनसे एक भी भुजा उभयनिष्ठ ना हो, जिनमें एक भी भुजा उभयनिष्ठ ना हो, तो ऐसे अक्षर हमने लिखने हैं। तो अंग्रेजी वर्णमाला में अगर हम देखें जो ये अक्षर है, पहले ए है, तो ए हमने जो है उनमें जो उभयनिष्ठ जो सांझी भुजा है उसमें लिखनी है। सोलह नंबर में हमें लिखा है अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों को देखो और बताओ, ऐसे अक्षर जिनमें एक भी भुजा उभयनिष्ठ ना हो। तो ये जो अक्षर मैंने लिखे हैं C L O U V U T S, तो इनमें कोई भुजा उभयनिष्ठ नहीं यानी सांझी नहीं है। आइए अब बताते हैं आपको। सेकंड में लिखा है ऐसे अक्षर जिनमें एक भुजा उभयनिष्ठ हो, तो आप पहले उभयनिष्ठ का मतलब देख लीजिए क्या होता है, ताकि आपको इसमें यहाँ पर क्लियर हो जाए। तो जैसे मैंने एन लगाई है तो एन में ये दो रेखाएं हैं, तो इनमें ये जो बीच वाली लाइन है ये दोनों के साथ मिल रही है, तो ये उभयनिष्ठ लाइन है। इसी तरह अगर जेड को देखें तो इसमें अगर ये वाली लाइन है, ये ऊपर वाली लाइन और नीचे वाली लाइन के साथ मिल रही है, तो ये उभयनिष्ठ रेखा है। इस तरह ई में अगर हम देखें तो ये वाली जो लाइन है ऊपर वाली और नीचे वाली के साथ मिल रही है, ये उभयनिष्ठ है। पर इनमें ऐसी कोई भी रेखा नहीं है जो पहले सम में मैंने बताया C L O U V T S में। तो अब लिखा है ऐसे अक्षर जिनमें कोई दो भुजा उभयनिष्ठ हों, तो ऐसा वर्णमाला में कोई अक्षर नहीं है जिनमें दो भुजाएं सांझी हों। तो आइए अब आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको यह वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक करना है, शेयर करना है और इस वीडियो का जो पार्ट वन भी ज़रूर देखना है। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले लेसन के साथ।